नमस्ते दोस्तों, goqii smart watch जो है फ़ोन को कैसे कनेक्ट करना है, उसके अंदर का Time कैसे चेंज करना है, इसके लिए मुझे काफ़ी कमेंट्स आए हैं। तो इस छोटे से वीडियो में हम ये सब देख लेंगे। तो चलिए फिर देख लेते हैं।
ये है goqii smart vital. तो देखिए आप यहाँ पे दिख रहा है आपको कि Time जो है 25 Date 25 जुलाई है और छः छब्बीस पी एम हुए हैं और उसी Time का Data इसके अंदर है। तो ये सब कैसे चेंज करना है और इसको फ़ोन को या टैब को कैसे कनेक्ट करना है ये देखते हैं। तो ये टैब है, इसके अंदर जो है goqii का ऐप मैंने इंस्टॉल किया है। ऐप को ओपन करते हैं। अभी ये जो टैब है इसके अंदर जो वॉच कनेक्ट है वो पहले देखते हैं कौन सी कनेक्ट है। मेरे पास तीन चार वॉचेस है इसकी, तो इसके अंदर शायद वो मैक्स या प्लस टू वाइटल जो है वो कनेक्ट होगा। तो उसको पहले उसका जो Data है वो देखते हैं पहले कौन सी कनेक्ट हुई है। तो हाँ देखिए यहाँ पे goqii smart vital two zero max connected है। तो ये जो नीचे आपको यहाँ पे ऑप्शन दिख रही है ये सब हम ऑप्शन यहाँ पे ऑन करके डायरेक्टली वॉच के अंदर देख सकते हैं। जैसे ट्रैकर का नोटिफिकेशन है, कंटिन्यूस हार्ट रेट वगैरह है, या फिर इनएक्टिविटी अलर्ट है और ये सब कुछ है। तो देखिए लास्ट में यहाँ पे फैक्ट्री रीसेट और अनलिंक ट्रैकर है। तो अभी मैं इसको अनलिंक करता हूँ ताकि इससे मेरा पुराना जो ट्रैकर है वो अनलिंक हो जाएगा और नया मैं इसको लिंक कर पाऊँगा। तो एक समय पे एक ही ट्रैकर यहाँ पे लिंक हो सकता है। तो अभी ये अनलिंक हो गया। देखिए यहाँ पे ऐप में आ गया कि अभी लिंक करने के लिए, तो इसको टैप करते हैं। देखिए मेरा नाम वगैरह यहाँ पे दिखा रहा है आगे। और अभी यहाँ पे मैंने goqii smart vital जो है उसको हमें कनेक्ट करना है, तो इसके लिए इसको यहाँ पे ओपन किया अभी। तो goqii smart vital देखिए यहाँ पे क्या-क्या ज़रूरी है। तो पहले तो ब्लूटूथ अपना चालू चाहिए, दूसरा यहाँ पे फ़ोन कनेक्टेड टू इंटरनेट चाहिए, लोकेशन भी यहाँ पे ऑन चाहिए, ट्रैकर का सिक्सटी परसेंट चार्जिंग चाहिए और ट्रैकर अपने रिस्ट के ऊपर लगा हुआ चाहिए। तो ये सब चीज़ें जब रहेगी तभी ये ट्रैकर जो है कनेक्ट हो पाएगा। तो इसको ऑन कर देते हैं लोकेशन को और यहाँ पे एक्सेस लोकेशन यस कर देते हैं इसको। देखिए अभी ब्लूटूथ ऑन हो गया और अभी हम क्या करते हैं, यहाँ पे और क्या चीज़ चाहिए इनको। यहाँ पे देखिए अभी मेरी वॉच के अंदर भी ब्लूटूथ ऑन हो गया होगा। हाँ देखिए ऊपर साइड में दिख रहा है आपको। अभी यहाँ पे नीचे उसको एक लिंक भेजना होता है। देखिए यहाँ पे ऑप्शन आ गया एक लिंक भेजने के लिए। तो इसको ऑप्शन को ये करते हैं टू फोर वन फोर का। देखिए ये आ गया यहाँ पे। तो इसको टैप करने के बाद ये एक्सेप्ट हो जाएगा, यानी पेयरिंग हो जाएगा ब्लूटूथ का। तो हो गया पेयरिंग यहाँ पे। अभी यहाँ पे linking this device might clear today's data, तो आज का Data यहाँ पे ये हो जाएगा। अभी मैं सेट कर देता हूँ कि कम से कम छः हज़ार स्टेप चलूँगा। और अभी यहाँ पे कनेक्ट हो गया है। देखते हैं अभी क्या दिखा रहा है आगे, Time और ये सब चेंज हुआ कि नहीं वॉच के अंदर। और ये जो Data है इसके अंदर वो भी चेंज हुआ कि नहीं। तो यहाँ पे तो लिंक हो गया, देखते हैं इसके अंदर। तो यहाँ पे देखिए वॉच के अंदर आज का Time आ गया अभी संडे एट जनवरी और आठ बज के सैंतालीस और यह हार्ट रेट मेरा टेम्परेचर और ये सब। तो इस हिसाब से जो है हम ट्रैकर को जो है कनेक्ट करते हैं और फिर उसके अंदर का Time चेंज करते हैं, उसके अंदर का Date चेंज करते हैं और जो भी है, जैसे ट्रैकर का नोटिफिकेशन भी यहाँ पे ऑन कर सकते हैं, हार्ट रेट और टेम्परेचर कंटिन्यूस दिखता है। फिर इनएक्टिविटी अलर्ट, अगर आप जगह छोड़ते नहीं हो तो उसके पास पंद्रह मिनट के बाद इनएक्टिविटी का अलर्ट आता है। ये personal detail, display, alarm, blood pressure, raise to wake, यानी आप हाथ ऐसे ऊपर करोगे तो वॉच आपका जाग जाएगा। और ये Data अभी इसके अंदर जब मैं फिर से इसको सिंक्रोनाइज़ करूँगा तो Data इसके अंदर आ जाएगा। तो ये है छोटा सा वीडियो जिसके अंदर हमने देखा कि कैसे वॉच को जो है फ़ोन को कनेक्ट किया जाता है। तो देखिए आप यहाँ पे अभी रिसेंट Data आ गया है।
उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा है तो उसको लाइक ज़रूर कीजिए, चैनल पे नए तो सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो देखने के लिए आप सभी का शुक्रिया।